नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरा YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का मिशन गणित के तहत दिनांक 28 दिसंबर 2023 का रिवीजन वर्कशीट लेकर के उपस्थित हूँ, जो चैप्टर नंबर टू पे आधारित है। बच्चों, इसमें जो रिवीजन वर्कशीट में जो सवाल दिए गए हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत बढ़िया सवालों का कलेक्शन किया गया है। तो सवाल को ज़रूर देखें, करने का प्रयास करें और सीखने का प्रयास करें। तो आइए सवाल देखें। प्रश्न दिया हुआ, उस आयत के परिमाप की गणना कीजिए जिसका क्षेत्रफल दिया हुआ है twenty five x square minus forty five x plus fourteen, चौदह, अर्थात calculate the perimeter of rectangle whose area is 25x square minus forty five x plus fourteen. तो आप जानते हैं जो रेक्टेंगल का जो एरिया होता है, रेक्टेंगल का जो एरिया होता है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो होता है क्या होता है, एल इंटू बी। तो पहले इसको हमें फैक्टराइज करना होगा। तो आइए सबसे पहले इसको फैक्टराइज करें। Twenty five x square minus forty five x plus fourteen. तो इसको करने के लिए सबसे पहले जो देखिए जो इस तरह का फॉर्म है, ये standard form A x square minus या plus B x plus C है, इस तरह। तो यहाँ ए के स्थान पर और सी के स्थान पर जो है उसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो यह यानी ट्वेंटी फाइव और फोर्टीन को मल्टीप्लाई करें तो उसका फैक्टर हम करेंगे, जैसे ट्वेंटी फाइव और इंटू फोर्टीन है। तो देखिए इसको यदि हम करेंगे, फैक्टराइज करेंगे तो क्या होगा, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन यदि हम करते हैं तो फाइव इंटू फाइव होता है और इसका होता है टू इंटू सेवन ये होता है। तो एक बार तो हम करेंगे तो वन इंटू ये सबका मल्टीप्लाई पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस को दो से करेंगे पचास और पचास को तीन सात से करेंगे तीन सौ पचास हो जाएगा।
अब दो एक इधर रख ले और बाकी पच्चीस को सात से करें तो यह हो जाएगा एक सौ पिछहत्तर। अब तीन तो है नहीं इसमें, अब अगला एक पाँच रख लें तो ये हो जाएगा पाँच रख लेंगे तो ये हो जाएगा पाँच दूनी पाँच दूनी पाँच दूनी दस सत्ते सत्तर। अब सात रख ले तो क्या हो जाएगा इधर पच्चीस पच्चीस को दो से करेंगे तो पचास, सात रख ले तो पचास दूसरे साइड में। तीसरे साइड में सॉरी अगला यदि हम दस रख लेते, दस रख लेते हैं एक साइड तो ये हो जाएगा सात पंचे पैंतीस, दस पैंतीस। यानी प्राइम फैक्टराइजेशन मतलब ये पैकेट बना रहे किस किस को मल्टीप्लाई करने पे तीन सौ पचास हो सकता है। अब दस हो गया, अब चौदह रख ले, चौदह और पच्चीस तो है ही चौदह और पच्चीस। फिर अगला हम चौदह के बाद और पच्चीस ही हो सकता है तो पच्चीस तो आ गया है, बाकी किसी से भाग नहीं लगेगा। तो इस सब में देखिए किसका, किसको प्लस या माइनस करने पे बीच वाला टर्म आता है। तो यानी देखिए इसमें तो नहीं आता, इसमें नहीं आता है, ये कट, ये भी नहीं आता है, ये करेंगे तो ये घटाएंगे तो तैंतालीस और जोड़ेंगे तो सत्तावन, ये भी नहीं आता है। ये पंद्रह और पच्चीस, सॉरी पैंतीस और दस पैंतालीस, यही आता है सिर्फ। जोड़ने या घटाने पे बीच वाला टर्म आए तो यहाँ पे लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर और इसको लिख सकते हैं फोर्टी फाइव को माइनस फोर्टी फाइव है तो माइनस पहले ब्रैकेट में रहने दीजिए, तो यहाँ पे लिख सकते हैं thirty five plus thirty five plus ten x plus fourteen. अब ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर और minus thirty five x, minus को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो minus ten x plus fourteen. अब इस सब में से क्या कॉमन दिख रहा है, दो पे दो ये बन गया पेयर, तो इसमें क्या कॉमन दिख रहा है आपको, फाइव कॉमन दिख रहा है और एक्स कॉमन दिख रहा है, तो इधर से बचा एक्स, फाइव एक्स एक बच गया, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव होता है और एक एक्स बचा और ये सेवन बचा और सेवन फाइव जा होता है थर्टी फाइव और एक्स भी कॉमन ले लिए और यहाँ से माइनस कॉमन आया और टू कॉमन आया, तो ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन एक्स और ये दो माइनस मिलके प्लस होता है और सेवन।
तो ये दोनों में कॉमन है तो ये बाहर आ जाए, इसको बाहर रख लें तो इधर से बचा फाइव एक्स और माइनस टू। तो ये हो गया। अब लिख सकते हैं हम area of area of rectangle दिया हुआ है आपको, दिया हुआ है twenty twenty five x square जो सवाल दिया हुआ है माइनस फोर्टी फाइव एक्स और प्लस में फोर्टीन, और ये जानते हैं एल इंटू बी होता है। तो बराबर में ये जो हमने फैक्टराइज किया था अभी, ये आया, ये लिख दें five x minus seven, five x minus seven और दूसरा है फाइव एक्स माइनस टू। तो एक एल के बराबर हो गया, दूसरा बी के बराबर हो गया, यानी एल बराबर हो गया फाइव एक्स माइनस सेवन, जो आपको बड़ा दिख रहा है या ऐसा नहीं है जो कि इसको भी एल नहीं मान सकते, और बी बराबर में फाइव एक्स माइनस टू। अब पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर यानी परिमाप, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल यानी इसको कहते हैं हिंदी में परिमाप। आयत का परिमाप क्या होता है? Two into L plus B. हम एल प्लस बी इस तरह से छोटे में लिखते, कोई ऐसी बात नहीं है। तो टू और एल के बदले हमारे पास ये आ गया फाइव एक्स माइनस सेवन और plus five x minus two. तो टू और ये हो जाएगा five x minus seven plus five x minus two, two into five x और फाइव एक्स टेन एक्स और सात और दो नौ माइनस नौ, तो इसको करेंगे तो यह हो जाएगा ट्वेंटी एक्स माइनस नाइनटीन और ये सॉरी माइनस नाइन टू जा एटीन, ये हो गया। लेकिन रेक्टेंगल का जो एरिया होता है स्क्वायर यूनिट होता है, स्क्वायर यूनिट, तो यहाँ पे यूनिट लगा दे, जो भी है मीटर यानी मात्रक लिख दे। एरिया निकालना होगा, कुछ नहीं दिया होगा तो यूनिट स्क्वायर, और या मात्रक स्क्वायर और पेरीमीटर निकालना होगा तो सिर्फ मात्रक, तो हम ये लिख देंगे, यहाँ पे पेरीमीटर में यूनिट भी लगा दें, ठीक है। कुछ नहीं दिया हो तो ये लिखना जरूरी है। अब आइए ट्राई your self के तहत आपको सवाल दिए गए हैं करने के लिए, तो उस सवाल को हल करने का प्रयास करें। यहाँ पे अगला सवाल दिया हुआ है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल दिया हुआ है, लिखे दिया हुआ है nine x square minus thirteen x minus ten. तो हम क्या करें, पहले नाइन एक्स स्क्वायर ये सवाल का फैक्टराइज करने का प्रयास करें, nine x square minus thirteen x minus ten. तो यहाँ पे देखिए ए बराबर क्या दिया हुआ है, ए बराबर नौ, बी बराबर में माइनस तेरह है और सी बराबर में माइनस टेन है। तो ए और सी को अभी माइनस को छोड़ते नाइन्टी हो गया। नाइन्टी का यदि हम फैक्टराइज करेंगे तो क्या क्या हो सकता है, ए, ए कौन कौन सा जोड़ा बन सकता है, ए को नब नाइन्टी से करें या दो को करें तो फोर्टी फाइव, तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टी फोर से करेंगे तो फोर के टेबल में आएगा नहीं, क्योंकि इसका three into three into two into five था, टेन का टू इंटू फाइव और थ्री इंटू थ्री। अब थ्री ले लिया तो नहीं आया, तो सिक्स से लेंगे तो पंद्रह, मतलब थ्री फाइव या तो तीन, मतलब सिक्स इंटू फिफ्टीन, फिर सिक्स हो गया, फिर अब सेवन से नहीं जाएगा, एट से नहीं जाएगा, नाइन, नाइन से लेंगे तो नाइन इंटू टेन, फिर नाइन के बाद टेन आ गया है, तो यही पेयर बनेगा। इसमें से अब कौन सा पेयर, अब कुछ बच्चे टेन इंटू नाइन भी कहेंगे तो ये यही रिपीट होगा, यही अब उल्टा क्रम चलता जाएगा, ten into nine, fifteen into six. तो ये हम देखें यहाँ से चलते जाए असेंडिंग ऑर्डर में, और उसके बाद ये देखें इसके बीच में जैसे छः के बाद नौ आता है, नौ के बाद दस आ गया, दस यहीं पे है या जो भी है। अब उसके बाद ये रिपीट होने लगे तो यानी इतने ही पेयर बनेंगे। अब इसमें से देखें किसको जोड़ने या घटाने पे ते, तेरह आ रहा है।
एक और छूट गया था, ये पाँच था, पाँच से मल्टीपल वाला छूट गया था, ये यहाँ पे फाइव इंटू एटीन भी होगा। तो अठारह पंचे नब्बे होता है। तो कि, किसका जोड़ा आप देखेंगे जो कि नाइन्टी हो रहा है, तो सिर्फ सॉरी थर्टीन हो रहा है, तो सिर्फ ये एक जोड़ा है जो कि जोड़ने या घटाने पे बीच वाला पद, बीच वाला टर्म यानी बी के रूप में आ जा रहा है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं नाइन एक्स स्क्वायर और इसको लिख सकते हैं माइनस है पहले से, और यहाँ पे एटीन माइनस फाइव लिख सकते हैं थर्टीन के बदले, तो एटीन माइनस फाइव और एक्स और माइनस टेन, तो ये हो जाएगा nine x square minus eighteen x और ये माइनस से माइनस मल्टीप्लाई होगा plus five x minus ten. तो इस दोनों में दो पेयर बन गए, तो इसमें क्या कॉमन दिख रहा है, इसमें आपको नाइन और एक्स कॉमन दिख रहा है, तो ये बचा एक्स माइनस टू और इसमें से प्लस फाइव कॉमन ले रहे हैं तो एक्स माइनस टू, तो ये दोनों में है, तो ये बाहर आ जाएगा एक्स माइनस टू और इधर बचेगा नाइन एक्स प्लस फाइव, तो ये हो गया। अब लिखेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल, तो आप जानते हैं क्या होता है, एल इंटू बी होता है, और ये बराबर आपका आ गया एक्स माइनस टू और नाइन एक्स प्लस फाइव। तो इसमें बड़ा आपको जो दिख रहा है ये, तो ये एल बराबर हो जाएगा नाइन एक्स प्लस फाइव और बी बराबर हो जाएगा एक्स माइनस टू। इस अपोजिट भी कर सकते, इसको भी एल मान सकते, इसको भी बी मान सकते, कोई ऐसी बात नहीं है। अब हमें चाहिए पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, तो उसका फॉर्मूला होता है two L plus B, two into L plus B, तो टू और एल के बदले हमारे पास है नाइन एक्स प्लस फाइव और फिर ये ब्रैकेट में कर ले प्लस और बी के बदले है एक्स माइनस टू। सॉल्व करें इसको तो ये हो जाएगा two into eighteen sorry Nine x plus five plus x minus two, तो टू नाइन एक्स और ए वन एक्स मिलकर के हो जाएगा टेन एक्स, टेन एक्स और पाँच में से दो गया तो ये हो जाएगा तीन। अब इसको मल्टीप्लाई कर लें तो टू को टेन से करेंगे तो ट्वेंटी एक्स और माइनस सिक्स, अब ये हो जाएगा यूनिट, ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है calculate the perimeter of rectangle whose area दिया हुआ है। तो ये इसी तरह area of, area of rectangle दिया हुआ है sixteen y square minus twenty six y plus nine. तो हम पहले इसका फैक्टराइज करें, sixteen y square minus twenty six y plus nine. तो ए के बदले क्या है यहाँ पे देखिए, ए बराबर में सिक्सटीन, बी बराबर में माइनस ट्वेंटी सिक्स और सी बराबर में नाइन। तो ए और सी को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या देखिए इस तरह से होगा, इसका हम फैक्टराइज करते हैं two into two into two into two और ये हो जाएगा थ्री is to three. तो बारी बारी से क्या इस सबको यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो one into one four four होगा, क्योंकि सिक्सटीन नाइन जा वन फोर्टी फोर होता है, और फिर टू से करेंगे तो ये सेवेंटी टू हो जाएगा, यानी टू हटा दे बाकी सबको मल्टीप्लाई कर दे। फिर थ्री से करेंगे तो एक थ्री हटा दे और इस सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फिर फोर से करेंगे तो ये फोर रह गया, बाकी फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फिर फाइव से तो जाएगा नहीं, सिक्स से जाएगा तो थ्री और टू जा सिक्स कर ले तो ये हो जाएगा एट, थ्री जा ट्वेंटी फोर। अब सिक्स के बाद सेवन तो है नहीं, एट से, एट से जाएगा तो एट यानी ये एट हो गया और ये टू नाइन जा एटीन हो गया। अब सिक्स के बाद सेवन से जाएगा नहीं, सॉरी एट के बाद नाइन आता है, नाइन से देखेंगे तो नाइन और ये सिक्सटीन जा उसके बाद टेन से जाएगा नहीं, एलेवन से जाएगा नहीं, ट्वेल्व करते हैं तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो इधर भी फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व ट्वेल्व जा बचा। ये इसके पेयर बने। अब इसमें से कौन सा पेयर ऐसा है जो कि ट्वेंटी सिक्स आ सकता है जोड़ने या घटाने पे, तो ये तो आएगा नहीं, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, क्योंकि छत इस ये में से भी छत्तीस में चार जोड़ेंगे तो चालीस और घटाएंगे तो बत्तीस, तो ये भी नहीं आएगा। चौबीस में से छः जोड़ देंगे तो तीस आएगा और घटाएंगे तो अट्ठारह आएगा, ये भी नहीं है। तो अट्ठारह आठ चौबीस ये आ रहा है, इसको भी जोड़ेंगे तो सोलह नौ पच्चीस आ जाता है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, तो सिर्फ ये है अट्ठारह और आठ। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हमारे पास था sixteen y square minus twenty six y plus nine, तो यहाँ पे सिक्सटीन वाई स्क्वायर और minus eight eighteen plus eight y plus nine. तो अब इसको सॉल्व करें तो यह हो जाएगा sixteen y square minus eighteen y और minus eight y plus nine. अब इसमें से क्या कॉमन, टू कॉमन आएगा और y common आएगा, तो ये बचा एट वाई और माइनस नाइन टू जा एटीन होता है, y common है ही, और इसमें से कुछ कॉमन नहीं है तो माइनस वन कॉमन आ गया, तो ये एट वाई माइनस नाइन। अब ये दोनों साइड है तो ये हो गया eight, eight y minus nine और इधर से बचा टू वाई माइनस वन, तो ये इसका फैक्टराइज हो, फैक्टर हो गया। अब यहाँ पे चलते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमने जो लिखा था, तो ये होता है एल इंटू बी बराबर में एट वाई माइनस नाइन और दूसरा है टू वाई माइनस वन। तो इसमें जो बड़ा दिख रहा है वो एल हो गया, एल बराबर हो गया एट वाई माइनस नाइन और बी बराबर हो गया टू वाई माइनस वन। अब पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल निकालना है।
क्या होता है? Two into L plus B, तो ये टू और एल के बदले है ये एट वाई माइनस नाइन, एक ब्रैकेट में लिख लें, फिर प्लस और बी के बदले है टू वाई माइनस वन, ये हो जाएगा two into eight, eight y minus nine plus two y minus one. तो जब सॉल्व करेंगे तो टू इंटू एट और टू टेन वाई और नाइन और वन टेन माइनस टेन, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा ट्वेंटी वाई माइनस ट्वेंटी और ये यूनिट। ये था आज का वर्कशीट, उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।